हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। फ्रेंड्स, आप लोगों के काफ़ी मैसेजेस रिसीव हुए कि क्या सच में P A S A L D C exam जो होता है उसको Withheld करने की बात की जा रही है या ये Withheld होने वाला है, उसी को लेकर आज की ये वीडियो होने वाली है। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए India post से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन जानने के लिए। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अपने टॉपिक पर। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि जो P A S A postal assistant and sorting assistant L D C E limited departmental competitive exam होता है, जो कि postman, mail guard, M T S, G D S cadre के ऑफिशियल्स को P A postal assistant and sorting assistant में प्रमोशन के लिए दिया जाता है। फ्रेंड्स, ये एग्ज़ाम रिसेंटली 7 अगस्त 2022 को सभी सर्कल्स में कंडक्ट कराया गया था, जो कि postal assistant circle office and regional office, postal assistant foreign post office in Chennai, Delhi, Kolkata and Mumbai में जो है उनके लिए कंडक्ट कराया गया था। साथ ही साथ पोस्टल असिस्टेंट SBCO, ये सब यहाँ पर मेंशन्ड है friends. Postal assistant circle office, foreign post office, postal assistant saving bank control organisation and postal assistant post office, sorting assistant जो है रेलवे मेल सर्विस, इन सभी के लिए कंडक्ट कराया गया था 2022 की वैकेंसीज के अगेंस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, जिसका एग्जामिनेशन भी शेड्यूल्ड टाइम पर कंडक्ट करा लिया गया 7 अगस्त 2022 को। अब फ्रेंड्स बात आती है इसके रिजल्ट की। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी तक सभी सर्कल्स का रिजल्ट आ जाना चाहिए था, बट कुछ ही सर्कल्स ने इस एग्ज़ाम का रिजल्ट डिक्लेयर किया है। जैसे कि रिसेंटली 26 सितंबर 2022 को ये बिहार सर्कल, ये बिहार सर्कल है फ्रेंड्स, इसने रिज़ल्ट डिक्लेयर किया है बिहार सर्कल का, जिसका जो DEST है, DEST भी शेड्यूल्ड हो गया है 9 अक्टूबर 2022 को होना निश्चित हो गया है। बट अभी भी काफ़ी सर्कल्स ऐसे हैं जिनका रिज़ल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है और उसको Withheld करने की बात की जा रही है। देखते हैं कि ऑफिशियली क्या-क्या ये बातें चल रही हैं और कितनी इनमें सच्चाई है। क्या सच में एग्ज़ाम Withheld होने वाला है? फ्रेंड्स चलिए देखते हैं क्या-क्या बातें चल रही हैं। फ्रेंड्स, एक ये मेल कम्युनिकेट हो रही है सेवरल प्लेटफॉर्म्स पर, सेवरल ग्रुप्स में, जो कि पोस्ट ऑफिस के, India post के ग्रुप्स हैं। ये इंग्लिश में है, यही मेल जो है यहाँ पर हिंदी में भी सर्कुलेट हो रही है। तो फ्रेंड्स इसकी बात करें, इसके अगर हम पॉइंट्स को देखें तो फर्स्ट पॉइंट ये कहता है कि ये जो फाइनली, ये फाइनल डिसाइड हो चुका है कि 30 सितंबर 2022 को rule 38 online portal launch किया जाना है। एक्चुअली फ्रेंड्स ये जो मेल है वो 28 सितंबर की है, जो कि बारह बज के तीन मिनट पर सेंड की गई है। तो इसके बिहाफ पर देखते हैं इसमें क्या क्या पॉइंट्स दिए गए हैं, जो कि A D G S P N assistant director general S P N की तरफ से सभी चीफ पी एम जीज को, सभी सर्कल के चीफ पोस्ट मास्टर जनरल को भेजी गई है। और इसका सब्जेक्ट ये है कि request to withheld declaration of result of departmental examination, जो पी ए एस ए का डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन है उसको विदहेल्ड करने के लिए इसमें बोला गया है। तो ये फर्स्ट पॉइंट ये कहता है कि ये फाइनली डिसाइड हो चुका है कि 30 सितंबर 2022 को rule 38 online portal launch किया जाना है, जिसके लिए अभी सभी सर्कल्स ने already division wise postal assistant and sorting assistant की एक्चुअल वर्किंग स्ट्रेंथ मीन्स जो कार्यशक्ति है उस ऑफिस की वास्तविक, वो कैप्चर कर ली है। अब फ्रेंड्स दूसरे पॉइंट की बात करें, दूसरे पॉइंट में बोला गया है कि अगस्त 2022 को postal assistant and sorting assistant post के लिए जो डिपार्टमेंटल प्रमोशन एग्ज़ाम हुआ था, कुछ सर्कल्स ने उसका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है, बट काफ़ी सर्कल्स का रिजल्ट डिक्लेयर होना अभी बाकी है। जैसे ही रिजल्ट अनाउंस होगा एंड डिवीज़न अलॉट होंगे तो उससे जो rule 38 पोर्टल द्वारा ऑलरेडी वैकेंसी पोजीशन फैच की जा चुकी है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाएगी। इसलिए कुछ टाइम के लिए postal assistant and sorting assistant departmental exam result को होल्ड करने के लिए बोला गया है। अब थर्ड पॉइंट पर बात करें, थर्ड पॉइंट कहता है कि जिन सर्कल्स में रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है उनको डिवीज़न वाइज वर्किंग स्ट्रेंथ को एंड वैकेंसीज को दोबारा एसेस करने के लिए, मींस उन पर दोबारा गौर करने के लिए, दोबारा से उनको चेक करने के लिए बोला गया है। जिस हिसाब से रिजल्ट डिक्लेयर कर डिविजन्स अलॉट किए जाएंगे postal assistant and sorting assistant को, उस हिसाब से देखना है कि क्या उस डिवीज़न की एक्चुअल वर्किंग स्ट्रेंथ है, मतलब कि वास्तविक कार्यशक्ति कितनी है, और यह रिपोर्ट उनको 2 बजे तक सभी सर्कल्स को तैयार रखने के लिए बोला गया था। और फोर्थ है कि इसको अर्जेंट बेसिस पर माना जाए। तो फ्रेंड्स ये ही हिंदी में भी ऐसे ही सर्कुलेट हो रहा है, बट हिंदी की लैंग्वेज थोड़ी अलग सी है, डिफरेंट सी है। ये आपको मतलब मेरे को तो थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हुई, इंग्लिश वाला ज़्यादा अच्छे से समझ आया, हिंदी वाले में काफ़ी प्रॉब्लम हुई, बट आप देख सकते हैं। तो बात करें फ्रेंड्स कि क्या ऐसा सच में होने वाला है, तो फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। जो भी ये मेल सर्कुलेट हो रही है डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में, ये कम्प्लीटली फेक है। Because ये देखिए इसमें लिखा है अगस्त 2022, अगस्त सॉरी ये लिखा है अगस्त 2022। देखिए, कोई भी जो ऑफिशियल लेटर रहता है या ऑफिशियल मेल रहती है उसमें कभी भी विदाउट एनी डेट कोई भी चीज़ मेंशन नहीं की जाती। एग्ज़ाम हुआ है 7 अगस्त 2022 को, तो इसमें अगर ये ऑफिशियल मेल सही होती तो इसमें 7 अगस्त 2022 ज़रूर मेंशन किया जाता, जबकि इसमें ऐसा कहीं नहीं किया गया है। सेकंड मिस्टेक ये है कि डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन लिखा गया है, बट कभी भी जब भी डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन होता है तो India post की तरफ से LDCE लिखा जाता है, लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। और बात करें, ना ही इस मेल में कोई भी रेफरेंस दिया गया है, ना ही कोई मेमो नंबर दिया गया है किसी भी लेटर का कि किस लेटर के रिगार्डिंग ये बात चल रही है। जैसे कि नोटिफिकेशन इशू होता है या रिजल्ट इशू होता है, उसका एक अपना मेमो नंबर रहता है लेटर का, तो उसके बिहाफ पे कोई भी बात कही जाती है उसके प्रूफ देकर। बट इसमें कोई भी ऐसा लेटर मेंशन नहीं किया गया है कि किसके बिहाफ पर ये और कौन से डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन की ऐसे बात कर रहे हैं, ना ही उसमें ईयर मेंशन किया गया है। जैसे कि ये 2022 की वैकेंसी इसके अगेंस्ट हुआ था तो 2022-20 में मेंशन होना चाहिए था, यहाँ पे होना चाहिए था limited departmental competitive examination for the promotion to the cadre of PASA for the vacancies of the 2022, इस टाइप से कुछ होना चाहिए था, बट इस टाइप से इसमें बिल्कुल नहीं है। ऐसा लग रहा है ये कि किसी भी ऑफिशियल ने ऐसे ही लिखकर दूसरों को गुमराह करने के लिए, जैसे ये अभी rule 38 ऑनलाइन पोर्टल का मुद्दा चल रहा है, उल्टे सीधे ट्रांसफ़र हो गए हैं, तो उसको लेकर किसी ने ये ऐसे ही खिलवाड़ किया है। जैसे वैसे तो ये मेल पॉइंट्स में लिखी गई है, हालांकि मेल ऐसे पॉइंट्स में नहीं लिखी जाती है, बट यहाँ पर जैसे वन, फिर जब पॉइंट्स में लिखी है तो वन भी लिखो ना, वन पॉइंट भूल गए। और ये this may be treated as most urgent, ये कोई वैसा पॉइंट थोड़ी ना है जिस पर पॉइंट्स उनके बनाए जाते हैं जो कि फोकसिंग पॉइंट होते हैं। और ये मोस्ट अर्जेंट, ये तो एक जनरल इंस्ट्रक्शन है बोलने के लिए, ये तो लास्ट में वैसे लिखा जाता है, इसको भी पॉइंट में डाल दिया है। साथ ही साथ सबसे बड़ी मिस्टेक ये देखिए हिंदी वाली मेल में आपको दिखेगी कि ये A D G S P N होता है, इंग्लिश में भी A D G S P N लिखा है, ना कि A D G son S O N लिख दिया इन्होंने यहाँ पर। यहाँ पर भी O N dot N I C and यहाँ पर भी A D G S O N at the rate India post dot G O V dot in. तो फ्रेंड्स ये ईमेल आईडी ही गलत लिखी है, तो किस बिहाफ पर ये लोग कह सकते हैं कि ये जो मेल है ये सही सर्कुलेट हो रही है और ये एग्ज़ाम विद हेल्ड होने वाला है। और एक ही मतलब जगह से मेल भेजी गई है, लेकिन इस वाले में मेल बिल्कुल सही लिखी हुई है ईमेल आईडीज़, एंड इस वाले में ईमेल आईडीज़ भी बहुत सारी गलत लिखी हुई है।
साथ ही साथ ना ही इससे रिलेटेड कोई DOPT द्वारा सर्कुलर इशू किया गया है और ना ही सर्कल्स द्वारा लोअर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज को, जैसे कि रीजनल ऑफिस, डिवीज़न ऑफिस में इसे अभी तक कम्युनिकेट किया गया है। जबकि अगर ये 28 सितंबर को सभी सर्कल्स में मेल आ गई है तो अभी तक ये कम्युनिकेट हो जाना चाहिए था। आज 4 अक्टूबर है, काफ़ी दिन हो चुके हैं, इसलिए इस मेल का कोई भी ऑथेंटिक प्रूफ नहीं है। सो ऐसे बहकावे में बिल्कुल न आए और न ही अननेसेसरी परेशान हों। जल्द ही वन बाय वन सभी सर्कल्स का रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। जैसे ही रिज़ल्ट आता है तो आपको रिज़ल्ट से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ वीडियो को अपने पोस्टल असिस्टेंट, शॉर्टिंग असिस्टेंट बनने वाले साथियों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you so much friends.